एक खास मेहमान Profit Mart Securities के अविनाश गुरक्षकर अब रुक करते हैं अपने खास मेहमान का हमारे साथ Profit Mart Securities के अविनाश गुरक्षकर जी हैं अविनाश जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज लगातार दूसरे दिन मार्केट में तेजी कमा हो रहा हाला कि आज की तेजी में कंजम्शन और पेंट शेर शामिल नहीं रहे आज की तेजी में इनकी भूमिकार नहीं रही तो पेंट शेरों पर आपका क्या व्यू है आपकी क्या राय है मुझे लग रहा है कि परद सेक्टर में जो प्रब्लम है वो यह है कि हमने देखा है कि हालां कि टोड के कीमते काफी गीरी है लेकिन पेंड अभी भी ऐग डिस्करेशनरी सेक्टर है और अग अनदा अपरिल और अफट काया वन्हें वाला है क्योंकि वर्किंग कैपिटल पे साइकल पे स्ट्रेस आ चुका है तो हमको लग रहा है कि कहीं न कहीं मार्केट्स को दिक्कत है कि हाला कि लॉंग टर्म प्रॉस्पेक्स तो डेफिनिटली अच्छे लग रहे हैं लेकिन आने वाले एक दो पॉड्रस के लिए मार्जिन में काफी भारी गिरावट देखने की संबावन है तो इसलिए एशन पेंट्स बर्जर पेंट्स ये शॉट टर्म में हमको लग रहा है थोड़े से दबाव मेरेंगे तो यही कारण था कि इस पेंट्स सेक्टर में थोड़ी सी विक्वाली या थोड़ी सी नर्मी आज आपको ब अजार में चुकि कल हब्ते का आखरी कारवबारी दिन है छोटा हब्ता है तो कल अगर किसी को ट्रेट करना है तो इंट्रडे पिक आपकी क्या होगी और किसी का अगर थोड़ा सा लंबा नजर या है दो चार पास दिन का तो पोजिशनल ट्रेट कहां पर करना चाहिए तो इंट्रडे और पोजिशनल मैं समझता हूं कि बृतिशनल के लिए ही मैं आपको एक स्टॉक दूंगा क्योंकि इंट्रडे मैं ज्यादा देता नहीं हूं लेकिन पोजिशनल के लिए मुझे लग रहा है डावर एक अच्छा विकल्प है कल लिवर के नतीजे भी है और इस प्रकार का इनका ब्रिजनस मॉडल है जिस प्रकार का वॉलिंग ग्रोथ प्रीविएस कौर्टर में नहीं ने मैंटेन किया था management काफी confident है, इस बार भी 6-5 या 6% की volume रोत आएगी और margins में अच्छा ही जाप आँगा, तो ये एक short to medium term के लिए भी अच्छा पिक है लेकिन positional के लिए जिनको हफता 10 दिन के लिए अगर position लेनी है तो इस level पे ज़रूर एक position बनाई जासे है तो ये राई intraday trader के लिए और positional trader के लिए अभिनाज जी, आपका क्या take होगा RIL के उपर, अगर result से पहले कोई trade करना चाहे तो क्या करना चाहिए? मुझे लग रहा है कि प्रुतिन जे results आने के बाद एक review लियना ठीक रहेगा क्योंकि stock natural level से काफी बाग चुका है और जैसे Sandeep ने कहा कि हमको भी इंतजार रहेगा कि rights issue के क्या terms रहेगे क्योंकि ये बहुत ही important development है काफी समय के बाद company rights issue कर रही है और rights issue का main reason तो ये ही लग रहे है कि company की जो debt equity ratio है उसको कम करने में ये मदद करेगी तो अगर rights issue attractive terms पे price किया जाता है और काफी बड़ा rights issue announce होता है तो definitely markets में एक फड़ा सा sentimental booster rally ये stock में देखने को मेलेगी रही बाद हमको लग रहा है कि overall business segments पे देखे तो Jio के business पे क्या आर्पू की growth है क्या customer acquisition की growth है ये सबसे बड़ा आकड़ा होगा जो markets really watch करेगी overall refining space में तो सभी को पता है कि कुरूर के कीमते गिरने के बाद जो cutouti इनके जी आएगी तो उसके बाद outlook क्या रहेगा और आगे management क्या commentary कहेगी उसके उबर सब की नज़ रहेगी तो मैं समझता हूँ अभी तो hold करे रिजर्ट्स के बाद मेरे ख्याल से अगर यह सब positive निकलता है तो definitely उसके बाद ही इसमें निवेश का और या you know trading का एक position बनाए जासे है मुझे लग रहा है कि लीवर में definitely जिस प्रकार का volume growth की expectation है मैं समझता हूँ 2-3% की volume growth लीवर इस quarter में जरूर record करेगा हमको लग रहे है जो आने वाले quarters में जो management की commentary रहेगी और especially volume growth पे क्या outlook रहेगा वो काफी important है हाला कि जो tailwinds raw material prices गिरने के कारण लीवर को मिलेगा वो definitely इनके margins के बढ़ने के लिए मदद करेगी तो मैं समझता हूँ कि यह share में अच्छी तेजी results के बाद possibly देखने को मिलेगी हम समझते हैं कि जिनको share पहले भी खरीदना है वो भी खरीद सकते है लेकिन longer term के लिए कोई भी गिरावट अगर आती है बृतिन जय तो यह एक अच्छा portfolio का candidate साबित हो सकता है